प्रस्तुत है अविनाश कोट द्वारा लिखित कविता ये इन तिहानों का तोर है निकल रहा है चांद रोज सूर्य की भी नहीं चमक घटी फिर भी अंदकार छाया है चारो और ये कैसी अनहोनी घटी अब अपनी परचाई से भी डर लगने लगा ऐसा लगता है करोना का भूत पीछे खड़ा करोना का भूत पीछे खड़ा मृत्यू का कांडव हो रहा लाशों के अंबार लगे परी जनों से प्रिय दिछड रहे कितनों के हिर्द्य जले पर घर में नहीं चूले जले मरने को अब दोगर जमीन और चंद लकडियां भी नसीब नहीं हो रही कैसी अंधेरी चाई है भगवन धरती के धरातल पर क्या आंख तेरी नम नहीं हो रही मरघट में जलती लाशों का नहीं धुआ गटा दे एक शिखाओं की लोगो लगता है कोई ज्वाला मुफी है पटा किसी की उजड़ी मान कहीं ममता विलक रही कहीं अनाखों की चीकें दिल को चीरते निखल रही पर गिद जैसे हैं कुछ लोग जो इंसानों को नोचने में हैं लगे हुए नहीं उन्हें खुदा का दिखों नोट कमाने में लगे हुए नहीं दिखाई देती उन्हें किसी की उजड़ी मांग नहीं सुनाई देती उन्हें बिलक्ति मां और अनाथों की चीकें स्लगन है वे अपने ग्रिनिक कार्यों में कान अपने बंद किये आंखे मीचे भूल रहे है वे उनका अंत भी आ सकता है खाली हाथ उन्हें भी जाना है कफन में कोई जेव कहां लगवा सकता है कफन में कोई जेव कहां लगवा सकता है हे इंसानों इस बात को समझकर अपना स्वार त्यागो किसी की मदद करने से ना भागो इस मुसीबत की घड़ी में ना पैसा बड़ा है ना पद बड़ा है बड़ा वही जो मुसीबत में तुमारे साथ खड़ा है इसलिए इंसानियत को शर्वसार ना करो इंसान हो इंसानियत के नाते कुछ तो पुन्या का काम करो इस दुख की घड़ी में सोचती हूं कौन सा मंत्र पड़ू मैं भगवान इस धर्ती पर आजाए कश्ट हर ले सब प्रानियों का चारो और खुशाली चाजाए चारो और खुशाली चाजाए ये स्ष्ष्टी के रचना करता ये स्ष्ष्टी के रचना करता ये परवर्दिगार अपनी रह्मतों की बर्शा से इस धर्ती के कन-कन को सैनिटाइस कर दो अंत हो इस महामारी का कुछ ऐसा तुम चमतकार कर दो कुछ ऐसा तुम चमतकार कर दो वक्त बुरा है पर साथ तेरा है ये वक्त भी गुजर जाएगा विश्वास मेरा है विश्वास मेरा है होसला रखो नई सुबह जरूर आएगी उमीद की कली खिलेगी जरूर दुनिया फिर रोशनी से नहाएगी लोट आएंगी खुश्यां अभी कुछ गमों का शोर है जरा संभय कर रहो दोस्तो ये इंतिहानों का दोर है धन्यवाद झाल